कोरोना का नया वेरिएंट आने के बाद से सरकारों की चिंता और बढ़ चुकी है। इस चिंता में मिनी मुंबई कहा जाने वाला इंदौर भी शामिल है, क्योंकि यहां UK से आए यात्रियों में से एक यात्री पॉजिटिव निकला है, जिसके बाद से स्वास्थ्य विभाग हरकत में आ गया है। देखें ये रिपोर्ट। कोरोना के नए वेरिएंट से दहशत, UK के 125 यात्रियों की हुई पहचान, अड़सठ का हुआ टेस्ट, एक यात्री मिला पॉजिटिव, स्वास्थ्य विभाग आया सकते में। दरअसल UK से इंदौर लौटे यात्रियों की ट्रेसिंग प्रक्रिया में अब तक 125 यात्रियों की पहचान की जा चुकी है। इसमें करीब अड़सठ यात्रियों का टेस्ट किया गया, जिसमें एक यात्री पॉजिटिव निकला है, जबकि बत्तीस यात्रियों की रिपोर्ट आना अभी बाकी है। इन सभी यात्रियों में से 16 यात्री ऐसे हैं जो इंदौर से दूसरे स्थान पर जा चुके हैं, जिन्हें लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट हो चुका है। गौरतलब है कि UK में कोरोना का नया वेरिएंट आने के बाद सरकारें अलर्ट हो चुकी है। सावधानी बरतते हुए इंदौर में भी कई फ्लाइटों को बंद कर दिया गया है, मगर जो यात्री UK से इंदौर आए हैं उन्होंने स्वास्थ्य विभाग की चिंता बढ़ा दी है। लेकिन यह चिंता उस वक्त और बढ़ गई जब एक यात्री की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। उसे तत्काल सुपर स्पेशलिटी अस्पताल के सारे प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए तीसरी मंजिल पर भर्ती किया गया। इसके साथ ही यहां पूरी सावधानी रखी जा रही है। वायरस के वेरिएंट की जांच के लिए सैंपल को दिल्ली या पुणे भेजा जाएगा।
ब्रिटेन से जो यात्री इंदौर आए हैं उनमें से एक यात्री पॉजिटिव आया, जिन्हें आज हम सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में भर्ती किया गया है।
जी, किस तरह की अ, उनकी इलाज की जो है वो प्रोसेस है अब?
और क्या प्रिकॉशन हमने उसमें रखे हैं, किस तरह की सावधानियाँ हम बरत रहे हैं उसमें?
अ, ये देखिए, ये जो पेशेंट आए हैं ये बेसिकली एक यंग व्यक्ति हैं जो कि एसिम्टोमेटिक ही हैं या उनको माइल्ड सिम्टम्स में अपन बोल सकते हैं। तो इनको हम लोगों ने आइसोलेशन में रखा है, उनके लिए एक अलग से जो है वो रूम दिया, उस फ्लोर को कॉर्डन ऑफ करके और जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स आइसोलेशन के रहते हैं उसको फॉलो करते हुए भर्ती किया गया है। इनका जो है वो सैंपल अब हम लोग लेंगे और सैंपल को जो वायरस का वेरिएंट है उसकी जांच के लिए दिल्ली या पूना भेजा जाएगा।
इतने दिन।
जो, जो स्टैंडर्ड आइसोलेशन प्रोटोकॉल की गाइडलाइंस हैं वो हम लोग इसमें फॉलो कर रहे हैं और रिपोर्ट आने के पश्चात ही आगे के इलाज के जो भी प्रोटोकॉल्स रहेंगे उसको फॉलो करेंगे।
इस मामले में कोविड नोडल अधिकारी डॉक्टर अमित मालाकार ने मीडिया से चर्चा में बताया कि जिनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है उन्हें सात दिनों के लिए होम आइसोलेशन में रखा जाएगा, जबकि पॉजिटिव आने पर संस्थागत आइसोलेशन किया जाना है। इसके साथ ही उन्होंने कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की जाने की भी बात कही।
देखिए, अभी जो हमको जिला स्तर पर स्टेट के द्वारा जो सूची प्राप्त हुई है उसके आधार पर जो गाइडलाइन आई है हमें स्टेट से, उसके अकॉर्डिंगली हमें जितने भी UK से यात्री आए हैं उन सभी की आरटीपीसीआर जांच करानी है। जिन यात्रियों की आरटीपीसीआर जांच नेगेटिव आती है उन्हें सात दिवस के लिए होम आइसोलेशन में रखने का निर्देश है। साथ ही जो पॉजिटिव आ जाते हैं उनको संस्थागत आइसोलेशन करना है और इसके उपरांत उनका जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट एक बार एनआईवी वापस जाएगी, जो पुणे में या फिर दिल्ली में जो भी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा डिसाइड किया जाएगा, वहाँ जाकर के यदि वहाँ से पता चलता है कि वो सेकंड वेरिएंट आता है तब फिर उसके जांच के प्रोटोकॉल्स अलग होंगे, अदरवाइज़ उनकी जो ट्रीटमेंट प्रोसीजर है वो फिर पुराने प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंगली। देखिए, अभी तेईस तारीख को जो हमें लिस्ट प्राप्त हुई थी उसमें से बत्तीस लोगों के सैंपल हो चुके थे, उनके नतीजे मिल चुके हैं। साथ ही अभी जो बाकी के टोटल यदि इंदौर ज़िले की बात करें तो एक सौ पच्चीस यात्री हमको ट्रेस हुए हैं, जिनमें से टोटल अभी अड़सठ लोगों की सैंपल्स हो चुके हैं, बाकियों के सैंपल्स की प्रक्रिया अभी जारी है। देखिए, बाहर से आए हुए जितने भी यात्री हैं उन लोगों का उनकी सूची जो है इमिग्रेशन के द्वारा स्टेट को मिलेगी और स्टेट के द्वारा संबंधित जिलों को मिलती है। संबंधित ज़िले में जब वो लिस्ट आ जाती है तो उस लिस्ट के अकॉर्डिंग हमारी जो सैंपलिंग टीम है उनका उनको पहले ट्रेस करती है। ट्रेस करने के उपरांत उन लोगों की टेस्टिंग करने, करने का वो रहता है, आरटीपीसीआर टेस्ट होता है और इस टेस्ट के रिजल्ट के बाद ही उनका, उनका जो UK से आए हैं उन्हीं यात्रियों की सैंपलिंग लेनी है और उनके, उनमें यदि कोई पॉजिटिव आता है उसके बाद में फिर कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग स्टार्ट होगी। उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में जिस प्लेन से वो आया है, जिस उससे, जिस एयरलाइन से उसने ट्रेवल किया है, उस एयरलाइंस के उस पर्टिकुलर प्लेन में जितने भी यात्री थे उनमें से जहां ये यात्री बैठा था उसके तीन फ्रंट की सीट, तीन उसके पीछे की सीट और उसका पूरा कैबिन क्रू, ये पूरे सभी लोगों की सैंपलिंग की जानी है उसमें।
डॉक्टर मालाकार ने कहा कि जो व्यक्ति इंदौर से बाहर जा चुके हैं उनकी जानकारी संबंधित स्टेट को दी जा चुकी है।
देखिए, अभी तक के हमारी जो टीम है डेटा मैनेजर्स और हमारी एपिडेमियोलॉजिस्ट की टीम, उन्होंने सोलह लोगों की लिस्ट ऐसी निकाली है जो इंदौर में नहीं है और वो अन्यत्र किसी दूसरे स्टेट में भी जा चुके हैं या फिर अन्यत्र किसी दूसरे ज़िले में जा चुके हैं। तो इसकी जानकारी तत्काल हमें स्टेट को प्रोवाइड करनी रहती है, जो हमारे द्वारा कर दी गई।
देखा जाए तो UK से आने वाले यात्रियों में एक यात्री के पॉजिटिव आने के बाद इंदौर का स्वास्थ्य अमला अलर्ट हो चुका है। MP News के लिए धर्मेंद्र यादव की रिपोर्ट।